प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तीन अगस्त मंगलवार। पहला पाठ गणना ग्रंथ अध्याय बारह पद संख्या एक से तेरह तक। मूसा ने एक इथियोपियाई स्त्री से विवाह किया था। इस इथियोपियाई पत्नी के कारण मिरियम और हारून मूसा की निंदा करने लगे। उन्होंने कहा, क्या प्रभु केवल मूसा के द्वारा बोला है? क्या वह हमारे द्वारा भी नहीं बोला है? प्रभु ने यह सुना। मूसा अत्यंत विनम्र था। वह पृथ्वी के सब मनुष्य में सबसे अधिक विनम्र था। प्रभु ने तुरंत मूसा, हारून और मिरियम से कहा, तुम तीनों दर्शन कक्ष जाओ। तीनों वहाँ गए। जब प्रभु बादल के खंभे के रूप में उतरकर तंबू के पास खड़ा हो गया। उसने हारून और मिरियम को बुलाया। दोनों आगे बढ़े और प्रभु ने उनसे कहा, मेरी बात ध्यान से सुनो। मैं तुम्हारे नबियों को दिव्य दर्शनों में दिखाई देता हूँ और स्वप्न में उनसे बातें करता हूँ। मैं अपने सेवक मूसा के साथ ऐसा नहीं करता। मेरी सारी प्रजा में वही विश्वसनीय है। मैं उससे पहले नहीं बुलाता, बल्कि आमने सामने स्पष्ट रूप से बातें करता हूँ। वह प्रभु का स्वरूप देखता है। मेरे सेवक मूसा की निंदा करने में तुम्हें डर क्यों नहीं लगा?
प्रभु का क्रोध उन पर भड़क उठा और वह उन्हें छोड़कर चला गया। तब बादल तंबू पर से हट गया और मिरियम का शरीर कोढ़ से बर्फ की तरह सफ़ेद हो गया। हारून ने मिरियम की ओर मुड़कर देखा कि वह कोढ़िन हो गई है। हारून ने मूसा से कहा, महोदय, हमने मूर्खतावश पाप किया है, कृपया हमें उसका दंड ना दिलाएँ। मिरियम को उस मृत जात शिशु के सदृश ना रहने दें जिसका शरीर जन्म के समय आधा गला हुआ था। मूसा ने यह कहते हुए प्रभु से प्रार्थना की, हे ईश्वर, इसका रोग दूर करने की कृपा कर। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चौदह पद संख्या बाईस से छब्बीस तक। लोगों के तृप्त हो जाने के बाद यीशु ने अपने शिष्यों को इसके लिए बाध्य किया कि वे नाव पर चढ़कर उनसे पहले उस पार चले जाए। इतने में वह स्वयं लोगों को विदा कर देंगे। यीशु लोगों को विदा कर एकांत में प्रार्थना करने के लिए पहाड़ी पर चढ़े। संध्या होने पर वह वहाँ अकेले थे। नाव उस समय तट से दूर जा चुकी थी। वह लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि वायु प्रतिकूल थी। रात के चौथे पहर यीशु समुद्र पर चलते हुए शिष्यों के पास आए। तब उन्होंने यीशु को समुद्र पर चलते हुए देखा तो वे बहुत घबरा गए और ये कहकर ये कोई प्रेत है, डर के मारे चिल्लाने लगे। यीशु ने तुरंत उनसे कहा, धीरज धरो, मैं ही हूँ, डरो मत। पेतरुस ने उत्तर दिया, प्रभु, यदि आप ही हैं तो मुझे पानी पर अपने पास आने की आज्ञा दीजिए। यीशु ने कहा, आ जाओ। पेतरुस नाव से उतर गया और पानी पर चलते हुए यीशु की ओर बढ़ा, किंतु वह प्रचंड वायु देखकर डर गया। जब डूबने लगा तो चिल्ला उठा, प्रभु मुझे बचाइए। यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थम लिया और कहा, रे अल्पविश्वासी, तुम्हें संदेह क्यों हुआ? वे नाव पर चढ़े और वायु थम गई।
जो नाव में थे उन्होंने ये कहते हुए यीशु को दंडवत किया, सचमुच आप ईश्वर के पुत्र हैं। वे पार उतरकर गन्नेसरत पहुंच गए। वहां के लोगों ने यीशु को पहचान लिया और आसपास के सब गांवों में इसकी खबर फैल गई। वे सब रोगियों को यीशु के पास ले आए और उनसे अनुनय विनय करने लगे कि वह उन्हें कपड़े का पल्ला पर छूने दे। जितनों ने उनका स्पर्श किया वे सब के सब भले चंगे हो गए। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। क्रिस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज का प्रथम पाठ हमने निर्गमन ग्रंथ से सुना है। इसमें हम देखते हैं कि यहूदी अभी भी रेगिस्तान में है और बीच में यहूदी इसराइली लोग मूसा के विरुद्ध बुनबुनाते हैं, विद्रोह करते हैं। पहले भोजन के लिए, फिर पानी के लिए, फिर मांस के लिए। आज विद्रोह मूसा के अपने परिवार से होता है। उनके बड़े भाई जो इसराइलियों का महापुरोहित नियुक्त किया गया है हारून, और मूसा की दीदी जिसका नाम मिरियम है, वो दोनों ने मूसा से झगड़ा करने लगे। कहने लगा कि क्या केवल मूसा के द्वारा ही ईश्वर बोल रहा है, क्या वह हमारे द्वारा भी नहीं बोलता है? ईर्ष्या के बस से शायद होगा। ये लोग मूसा के विरुद्ध बोलने लगा, अपने परिवार के लोग सोचने लगा कि हम सब बराबर का है। ईश्वर ऐसा बात सुन रहे थे। ईश्वर ने दोनों को बुलाया, तीनों को बुलाया दर्शन कक्षा में, और ईश्वर ने कहा मूसा का जो अधिकार दिया गया है यह आध्यात्मिक अधिकार किसी दूसरों को मिला नहीं। नबियों को ईश्वर स्वप्न में बोलते हैं, ईश्वर उनको आमने सामने मुखामुख नहीं बोलते, परंतु मूसा के साथ ईश्वर मुखामुख बोलते हैं, क्योंकि जो अभिषेक मूसा को मिला है वो दूसरों को नहीं मिला।
दूसरों को जो अधिकार मिला है ये मूसा के माध्यम से मिला। उनके भाई, उनके बहन, दूसरे भी लोग जो बहत्तर लोगों को मूसा ने चुना था, उनको भी अभिषेक दिया था। तो मूसा का एक विशेष सम्मान है, परंतु इस सम्मान को उनके ही अपने लोग मानने के लिए तैयार नहीं हो गया। मूसा अपने अधिकार के माध्यम से नहीं किया, उसने अपने बारे में कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया, वो ईश्वर ने दिया था। मूसा के बारे में कहा जाता है कि वो संसार में सबसे नम्र व्यक्ति है। यद्यपि उन्होंने महान कार्य किए, मूसा के बराबर ईश्वर का अधिकार प्राप्त कोई भी व्यक्ति नहीं आए, और इसलिए ईश्वर ने मूसा का साथ दिया और दोषियों को दंड दिया। प्रभु हमारे आंतरिक बातों को जानता है, हमारे सोच को, जो गुप्त बातें हमारे दिल में हैं या हम गुप्त कार्य करते हैं, ये सब प्रभु के दृष्टि पर पड़ता है। प्रभु ये सब देख देते हैं, निर्णय प्रभु करता है। ये नहीं कि जिनके खिलाफ हम बोलते हो हमें, हमें कुछ दंड दे, उसका कोई ज़रूरत नहीं है। प्रभु सबको अपने अपने कार्यों के अनुसार उनको प्रतिफल देने वाला है। दोषियों को दंड देगा। अरे ईश्वर का एक नियम ही है, आज नहीं मिलेगा तो कल मिलेगा। जब तक वो पश्चाताप नहीं करेगा तब तक के लिए ये दंड का पात्र बनेगा। हम मूसा को देखते हैं, वो नम्र व्यक्ति होने के कारण हारून और उनकी बहन मरियम के लिए प्रभु के सामने जाकर दंडवत करके कोई ये प्रार्थना करते, मध्यस्थ प्रार्थना करते हैं। पुराने व्यवस्था में मूसा एक महान मध्यस्थ रखा था यहूदियों के लिए, उनके लिए प्रभु के सामने जाकर गिड़गिड़ा कर प्रार्थना करते थे, अपने को नम्र बनाकर प्रभु के सामने अपनी जनता के लिए प्रार्थना करने वाला व्यक्ति था। मध्यस्थ प्रार्थना में धम है, बल है। विशेष करके ऐसे व्यक्तियों की प्रार्थना में अधिक बल है जो ईश्वर से जुड़े रहते हैं, ईश्वर के सानिध्य में रहते हैं। पवित्र व्यक्तियों के आशीष, उनके प्रार्थना ईश्वर के सामने सदा फलदायक रहता है। और इसलिए मूसा के नाम पर ईश्वर ने जिस व्यक्तियों को चुना था, जैसे हारून और मरियम, उनको भी दंड दे देता है।
हम इनसे पढ़ते हैं कि हमें अपने शत्रुओं को प्यार करना यह प्रभु यीशु ने भी सिखाया था। मूसा ने अपने बहन और अपने भाई को क्षमा कर दिया, पूरे यहूदी जाति को क्षमा कर दिया, क्योंकि जो लोग सदा किटकिटाते हैं, विद्रोह करते हैं और मूसा के खिलाफ बोलते हैं, ऐसे किसी भी व्यक्ति के खिलाफ मूसा ने कुछ नहीं बोला है। प्रभु उनको दंड दे देते, वो अलग बात। परंतु जैसे प्रभु यीशु क्रूस पर अपने हत्यारों के लिए प्रार्थना किया, हे पिता ये लोग जानते नहीं, उनको क्षमा कर दे। पुराने व्यवस्था में हम जोसेफ को देखते हैं। जोसेफ के साथ बहुत लोगों ने अपराध किया, उनके भाई लोगों ने इतना बड़ा घोर अपराध उनके साथ किया था, परंतु जोसेफ सबों को क्षमा कर देते हैं। हमारे जीवन में भी दूसरे लोग जो हमारे घर के लोग कभी-कभी हमारे खिलाफ बोलते हैं, कार्य करते हैं, ऐसे लोगों को क्षमा कर देना इतना आसान नहीं है, परंतु क्षमा करना चाहिए। क्षमा ही हमें आशीष प्रदान करेगा, क्षमा ही उन लोगों को सुधारेगा। क्षमा करना ये ईश्वरीयता है। जितना हम क्षमा करने में सक्षम है, विशेष करके हमारे साथ जितनी दुश्मनी करने वाले, जितना क-, दुष्ट व्यवहार करने वाले, हमें परेशान करने वाले लोगों को दिल की गहराई से क्षमा करना यही ईश्वरीयता का प्रमाण है। आइए हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं इस आदर्श जो मूसा ने आज प्रदर्शित किया। आज के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं कि यीशु पाँच हजार से ऊपर पुरुषों और इसकी तुलना में स्त्रियों बच्चों को पांच रोटी और दो मछली से प्रभु ने तृप्त कर दिया। इसके बाद प्रभु इन लोगों को विदा करने के लिए स्वयं आगे आए और अपने शिष्यों से कहा, आप लोग जाइए, आराम कीजिए। प्रभु इन लोगों की स्तुति और सम्मान के लिए नहीं रखा, सबों को विदा करके भेज देता है। और ये सेवा करने के बाद वो जाते हैं, पहाड़ पर चलते हैं, पहाड़ी पर चढ़े और वहाँ पर प्रार्थना करने के लिए वो लग जाते हैं। ये प्रभु का आदत है। प्रभु यीशु हमें सिखाते हैं प्रार्थना करना ये जीवन में सबसे शक्तिशाली sadhana है। हमें प्रार्थनामय व्यक्ति होना चाहिए। जैसे प्रभु यीशु अकेले जाकर प्रार्थना करते हैं, यीशु अपने शिष्यों को नाव में जाने देते हैं और स्वयं प्रार्थना करने के लिए पहाड़ पर चढ़ते हैं।
और हमें दिखाते हैं, प्रार्थना का महत्व दिखाते हैं। प्रभु यीशु ने प्रार्थना और कार्य के बीच सीमा निर्धारित किया। ये यीशु ने हमें दर्शाया, ये नहीं कि पूरा समय हमको, हम इतना काम करते रहते हैं, प्रार्थना करने के लिए समय नहीं। बहुत लोग ऐसे बोलते हैं, परंतु यीशु प्रार्थना को सबसे अधिक महत्व देते हैं और इसलिए वो प्रार्थना के लिए समय निर्धारित करते हैं। यीशु ने पूरे रात प्रार्थना की और यीशु की इस रात की प्रार्थना उनके दिन के कार्य को शक्तिशाली या प्रभावी बना देता है। ये यीशु का एक नमूना है हमारे सामने। हमें ईश्वर के साथ संवाद करने की आवश्यकता है, पिता से बातचीत करने की आवश्यकता है और हमारी जीवन में उनकी उपस्थिति महसूस करने की और ईश्वरीय कृपा और प्रेम, दया और भलाई और विश्वास योग्यता, आनंद और बहुत कुछ हमें प्रार्थना के द्वारा समझना पड़ता है। हमारे जीवन में अनुभव हो जाता है। ईश्वर के बारे में ज़्यादा जानकारी किताब से नहीं, प्रार्थना से मिलता है। जो प्रार्थना करने वाले हैं वो महसूस करता है कि वो मेरा पिता है, वो मेरा ईश्वर है और मैं उनका बेटा हूँ, मैं उनका अपना हूँ। ये अनुभव प्रार्थना के माध्यम से हमें मिलता है। हमें हर क्षण एक प्रार्थनामय व्यक्ति बनना, केवल प्रार्थना के समय नहीं, हर क्षण हमें प्रार्थनामय व्यक्ति बनकर जीना पड़ता है। यही सफलता है और यही एकमात्र एक आदर्श प्रभु यीशु ने हमें दिखाया है। हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं। आज प्रार्थना करने के बाद प्रभु यीशु ने देखा अपने शिष्य समुद्र पर है और प्रचंड वायु चल रहा है, तूफान है, आंधी तूफान, और ये नाव नहीं चला सकते हैं। बहुत स्ट्रगल करके चल, आगे चलने में कोशिश करते। पूरा रात लोग ने शायद प्रयत्न किया होगा, परंतु सफलता नहीं मिलती। प्रभु ने देखा और प्रभु स्वयं समुद्र पर उतरकर, समुद्र के पानी पर चढ़कर चलकर शिष्यों के साथ आते हैं। स्तोत्र ग्रंथ अध्याय 93 पद संख्या 3 और 4 में हम पढ़ते हैं, आकाश के ऊपर विराजमान प्रभु बाढ़ के गर्जन और महासागर की प्रचंड लहरों से कहीं अधिक शक्तिशाली है। तो प्रभु तेरे आदेश अपरिवर्तनीय है, शक्तिशाली है ईश्वर, समुद्र के लहरों से शक्तिशाली।
तो ये आज शिष्यों ने भी देख लिया, प्रभु यीशु इस आंधी तूफान में समुद्र पर चलते हुए शिष्यों के पास आ जाता है। ये प्रभु कहते हैं, मैं ही हूँ, तुम डरो मत। और जब हम ये बात सुनते हैं, प्रभु हमसे कहते हैं, मैं ही हूँ, मैं तेरे पास उपस्थित हूँ, तब हमारा डर दूर हो जाता है। आज के पाठ में हम देखते हैं तीन प्रकार की प्रार्थना हम देखते हैं। प्रभु यीशु पहाड़ पर चढ़े, अपने पिता के साथ वो संलिप्त हो गया था। प्रेयर ऑफ कंटेम्पलेशन, पिता से एकजुट हो जाने वाला प्रार्थना। दूसरा प्रार्थना है कि पेत्रुस साथी जब पानी में डूब रह गए थे, बचाओ बचाओ की प्रार्थना। ये प्रार्थना वो लोग अपने ईश्वर से कहते हमें बचाइए प्रभु। आज दूसरा एक प्रार्थना हम देखेंगे बाद में, जब शिष्यों ने देखा सब शांत हो गया तो वो यीशु को वो नमन करते हैं और साष्टांग प्रणाम करके उनको दंडवत करके उनकी स्तुति करते हैं। वो प्रार्थना स्तुति की प्रार्थना, आराधना की प्रार्थना। परंतु इसके पहले हम देखते हैं जो शिष्य जो समुद्र जब शांत हुआ, यीशु ने कहा शांत हो जाए तो समुद्र शांत हो गया। और शिष्य उनके पास, शिष्यों के पास यीशु आते देख कर पेत्रुस के मन में ये इच्छा आई कि हम समुद्र पर चले। तो यीशु से कहा, प्रभु आदेश दीजिए कि मैं समुद्र पर चलकर आपके पास आ जाऊं। प्रभु ने उनसे कहा आ जाओ। पेत्रुस तुरंत कूद पड़ता है समुद्र पर और समुद्र के ऊपर वो चलते हैं, वो पानी में डूब जाता नहीं है। आज जब तक उनकी दृष्टि यीशु पर दे वो चल सका था, परंतु जब चलते आगे बढ़ते वक्त उसने देखा कि प्रचंड वायु है, लग रहे हैं, और अपनी दृष्टि यीशु से उन्हें हटा, तब डूबने लगा। हम हर एक व्यक्ति का यही कहानी है। जब तक हम प्रभु के साथ जुड़े रहेंगे हमें नई शक्ति होगी, हमें हमारी सीमाओं से अधिक शक्ति, हमारी ताकतों से अधिक शक्ति है प्रभु के साथ जुड़े रहने से। और हम महान कार्य कर सकते हैं, पानी पर भी चल सकते हैं। परंतु जब तक हमारा मन प्रभु में नहीं लग जाता है तो हम डूबते रहते हैं। हमारे सब समस्याओं का यही कारण है। पेत्रुस समझ गया कि वो डूब रहा है तो प्रभु को वो चिल्ला कर कहा, प्रभु बचाइए। प्रभु ने हाथ बढ़ाकर उनको दम लिया और कहा, अल्प विश्वासी तुम क्यों डरते हो?
पेत्रुस अल्प विश्वासी था, पूरा विश्वास उनमें नहीं था, परंतु इस घटना के बाद वह विश्वास में बढ़ने लगा। उन्होंने प्रभु की स्तुति आराधना कर दिया। आइए हम प्रार्थना करें। सबसे पहले प्रभु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं, तूने हमें चुना है, यहूदियों को जैसे तुमने चुना और अपनी जनता के रूप में उनको प्रज्ञात देश ले गया, उसी तरह तो हर एक विश्वासी को संसार के कोने कोने से चुनकर ईश्वर के राज्य की ओर ले जाते हैं। इस यात्रा में प्रभु हम भक्ति में बढ़े, श्रद्धा में बढ़े, विश्वास में बढ़े। हम बुनबुनाए नहीं, कष्ट संकट के समय हम बुनबुनाए नहीं, हम विद्रोह न करें। हम संसार की चीज़ों पर जैसे यहूदी पानी के लिए खाने के लिए सब झगड़ा करते थे, हम लोग ऐसा ना करें प्रभु। हमारी दृष्टि तुझ पर लगे जगह, तू ही हमें अपनी ओर आकर्षित करते हैं। हम तुझे धन्यवाद देते तेरे पुत्र यीशु क्रिस्त के लिए जो हमारे बीच आए, हमसे कहते हैं मैं तुम्हारे साथ हूँ, डरो मत। हुई ईश्वर हमारे साथ रहने वाला, हमारे दुख में हमारे साथ देने वाला, हमें हर संकट में बचाने वाला, हमारे रोगियों को चंगाई देने वाला, हमें हर प्रकार के बंधनों से मुक्ति देने वाला प्रभु तू हमारे साथ रह। जीवन के संग्राम में हम ये अनुभव करें कि वो हमारे साथ है। ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।